नमस्कार दोस्तों हम आपका स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube चैनल पर, दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले ताकि आप हमारी आने वाली नहीं न्यूस वीडियो देख πाए सबसे पहले. गुदावरी के पावन तट पे श्वेत नामक एक ब्राहमन रहते थे जो शिवजी के अनन्य भक्त थे सदा शिवभक्ती में लीन रहते थे उनकी आयू पूरी हो चुकी थी यमदूत उन्ही समय से लेने आये लेकिन यमदूत श्वेत के घर में प्रवेश नहीं कर पाए तब स्वयम मृत्युदेव आये और श्वेत के घर में प्रवेश कर गए श्वेत की रक्षा भैरो बाबा कर रहे थे भैरो बाबा ने मृत्युदेव से वापस जाने के लिए कहा लेकी न मृत्यु देव ने भेरो बाबा की बात नहीं मानी और श्वेत पर फंदा डाल दिया भक्त पर मृत्यु देव का यह आक्रमन देखकर भेरो बाबा को सहन न हुआ भेरो बाबा ने मृत्यु पर डंडे से प्रहार कर दिया मृत्यू देव वही ठंडे, हो गए मर गए मृत्यू की मृत्यू सुनकर यमराज आ गए उन्होंने श्वेत पर यमदन से प्रहार कर किया, वहाँ पर कार्तिके जी पहले से ही मौजूद थे जो श्वेत की रक्षा कर रहे थे, उन्होंने यमराज को मार गिराया और साथ में, यमदूतों का संघार कर दिया मृत्यू की सजा देने वाले यमराज की भी मृत्यू हो गई, यह देखकर सूर्य देव विचलित हो गए, क्यूंकि यमदेव सूर्य देव के पुत्र हैं, पुत्र को मरा हुआ देखकर सूर्य देव ने भगवान शिव की आराधना की, भोले दोस्तों आपको हमारे दुबारा बताई गई जानकारी पसंद आई हो यह इस वीडियो को जायदा से जायदा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में तब तक जुड़े रहे हमारे साथ